हेलो बच्चों, let's read the question first. The question says when viewed under the microscope, cell organelles like Golgi complex, endoplasmic reticulum, nucleolus and nuclear membrane are not visible during which phase of the mitosis. तो हमसे यहाँ पे पूछा गया है जब हम microscope से देख रहे हैं और cell-organelles जो हैं Golgi complex, endoplasmic reticulum, nucleolus and nuclear membrane हमें कौन से फेज़ में नहीं दिखती ऑफ mitosis. तो mitosis की बात करें बच्चों तो mitosis में आपके चार स्टेजेस होते हैं, prophase, metaphase, anaphase and telophase. तो जो प्रोफेज होता है बच्चों उसमें क्या होता है, कंडेंसेशन ऑफ क्रोमोसोम होता है और आपका लेट प्रोफेज में, ये यहाँ पर आपका लेट प्रोफेज में डिसअपियर होने लगते हैं सेल कंपोनेंट्स जैसे कि Golgi body, endoplasmic reticulum, nucleolus and nuclear envelope. तो ये सारी चीज़ें आपको डिसअपियर होती हुई दिखेंगी या विजिबल नहीं होंगी कह लीजिए। और फिर इसके बाद मेटाफेज में आपको जो क्रोमोसोम्स होते हैं वो एक मेटाफेजिक या इक्वेटोरियल प्लेट पे अरेंज दिखेंगे और एनाफेज में आपको splitting of sister chrome sister chromatids जो है देखने को मिलेगी। उसके बाद टीलोफेज में ये जो है रीअपियर होते हैं, रीअपियरेंस ऑफ सेल कंपोनेंट्स जैसे कि गोल्गी बॉडी, ईआर, nucleolus और एंडोप्लाज्मिक सॉरी endoplasmic reticulum और nuclear envelope, ये सारे चारों जो है वो रीअपियर होते हुए दिखेंगे। तो कहाँ से डिसअपियर हुए? लेट लेट प्रोफेज से, लेट प्रोफेज से आपको डिसअपियर हुए और फिर रीअपियर हुए वो जाके टीलोफेज में। तो इसका मतलब है आपको कब से नहीं दिख रहे, लेट प्रोफेज में भी नहीं दिख रहे हैं, मेटाफेज में भी नहीं दिख रहे हैं, एनाफेज में भी नहीं दिख रहे हैं। तो आइए ऑप्शन देख लेते हैं एक बार। अर्ली प्रोफेज में तो दिख रहे थे, अर्ली प्रोफेज तो नहीं होगा आंसर, लेट प्रोफेज में नहीं दिख रहे थे, क्या लेट प्रोफेज सही है? मेटाफेज, मेटाफेज में भी नहीं दिख रहे थे और एनाफेज में भी नहीं, तो एनाफेज यहाँ पर दिया हुआ है नहीं, करेक्ट आंसर आएगा बोथ बी। लेट प्रोफेज भी सही आंसर है, मेटाफेज भी सही आंसर है, करेक्ट आंसर है आपका both and C. Option D is your correct answer. आप लोगों को ये सोल्यूशन समझ में आया होगा। Thank you, all the best.